हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आपको एक बार और प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आपके साथ हम बात करने वाले हैं आपके अपने मासिक राशिफल यानी कि मंथली राशिफल को लेकर के, जो कि अप्रैल 2023 से संबंधित है। दूसरी बात यह है कि ये जो कार्यक्रम है पूरा मासिक राशिफल का, ये लगन राशि पर आधारित है, चंद्र राशि पर आधारित नहीं है प्रिय साथियों। तीसरी बात यह है कि अभी जो हम आपके साथ चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में, ये जो आप कन्या लगन राशि के जातक हैं, जो विर्गो असेंडेंट बेस्ड पर्सन्स हैं, जातक हैं, उनके विषय में बात करेंगे और बताएंगे कि अप्रैल 2023 में जो ग्रहों की स्थिति रहने वाली है उसके आधार पर किस किस प्रकार के रिजल्ट्स आपको किस किस क्षेत्र में मिलने जा रहे हैं या उसके मिलने की संभावना अत्यधिक है। अब जैसा कि आप जानते हैं साथियों, हमारे जीवन में जो भी कुछ होता है अच्छा बुरा, इंसान कुछ नहीं करता है। ये तो हम गलतफहमी का शिकार हो जाते हैं कि अच्छा करा तो हमने किया, हम अपने आप को शाबाशी देते हैं, अपनी पीठ स्वयं ही थपथपाते हैं, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया। हम कुछ नहीं करते, हम तो एक पपेट हैं। ये सच्चाई है कि इंसान एक पपेट है और ग्रहों के द्वारा संचालित है। जैसे कठपुतली को जिधर को भी और जैसा भी कहा जाएगा, मूव किया जाएगा, वो होगी। बस वही स्थिति हम लोगों की भी है। तो हम तो ग्रहों के आधार पर ही नाचते हैं, कूदते हैं, बोलते हैं, हंसते हैं, रोते हैं, सब उन्हीं के आधार पर होता है जीवन में, सुख दुख कष्ट ये वो सब। तो प्रिय साथियों, अप्रैल 2023 का जो महीना है आप कन्या लगन राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है, तो देखिए आप हमारे पीछे चार्ट देख पा रहे हैं। ये चार्ट भी कन्या लगन राशि के ही जातकों के लिए हमने लगाया हुआ है, आपकी आसानी, आपकी सुविधा के लिए, और उसमें ग्रहों की स्थिति को स्पष्ट रूप से दर्शाया भी गया है। लेकिन उसके बावजूद भी कुछ ग्रह ऐसे हैं कि या तो वो अस्त होंगे या उदय होंगे या उनका अपना राशि का परिवर्तन करेंगे वो इस अप्रैल 2023 में। तो हम उसके विषय में भी आपको संक्षेप में जानकारी जरूर देना चाहेंगे, क्योंकि हर किसी को इस विषय में ज़रूर पता होना चाहिए कि कौन सा ग्रह हमको अच्छे इस महीने रिजल्ट देने के लिए बैठा है, कौन सा नहीं। इतना तो अंदाज़ा जरूर होना चाहिए। और वो इस चर्चा के अगर आप सुनेंगे तो इस चर्चा को सुनने के उपरांत इतना अंदाज़ा तो आपको हंड्रेड परसेंट लग जाएगा, क्योंकि हम बहुत ही खोल करके और बहुत सीक्वेंस वाइज आपके साथ डिस्कशन करते हैं ग्रहों की स्थिति को लेके। तो आइए ज़्यादा समय ना ना लेते हुए आपका ग्रहों की स्थिति को क्लियर करते हैं आपके साथ। अप्रैल 2023 में जो ट्रांजिट में आसमान में रहने वाली है। सबसे पहले बात करेंगे आप कन्या लगन राशि के जातकों के जो चार्ट है स्क्रीन पे, उसमें जो सात नंबर लिखा है वो तुला राशि कहलाती है। उसके लॉर्ड जो है वो शुक्र हैं और केतु जो है शुक्र के घर में अपने मित्र के घर में बैठे हुए हैं सेकंड हाउस में, और ये बहुत समय से बैठे हुए हैं और आगे भी कई महीनों तक बैठे रहेंगे इसी प्रकार। तो इनकी स्थिति में तो किसी प्रकार का दूर तक भी कोई बदलाव नहीं होगा। आगे बात करते हैं शनि ग्रह की। शनि ग्रह भी जहाँ पर आप ग्यारह नंबर लिखा देख रहे हैं वहाँ बैठे हैं। ग्यारह नंबर का मतलब है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लॉर्ड शनिदेव स्वयं है। तो हम कह सकते हैं कि शनि अपनी ही राशि अपने ही घर में छठे भाव में, सिक्स हाउस में, षष्ठ भाव में बने हुए हैं, मार्गी और उदयावस्था में अच्छी पोजीशन में है और इनकी स्थिति में भी पूरे महीने कोई बदलाव नहीं होगा, ये इसी घर में बने रहेंगे पूरे महीने। अब आगे बात करेंगे कि जहां बारह नंबर लिखा हुआ है ये मीन राशि है, सप्तम भाव है, सेवेंथ हाउस, और वहाँ पे सूर्य और बृहस्पति दो परम मित्र ग्रह एक साथ विराजमान हैं, बैठे हुए हैं। लेकिन ये दोनों ही ग्रह इस अप्रैल 2023 में अपना राशि परिवर्तन करने वाले हैं। सबसे पहले सूर्यदेव करेंगे चौदह अप्रैल को, और ये अपना राशि परिवर्तन जब करेंगे चौदह अप्रैल को तो यहाँ से सेवेंथ हाउस से निकल करके अपनी मित्र राशि मीन से निकल के अपनी परम उच्च राशि मेष में, जो कि इनकी मित्र राशि भी है और उच्च राशि भी है, उसमें इनका प्रवेश होगा। और मेष राशि कहाँ है? जहाँ अष्टम भाव है, जहाँ राहु और बुध एक साथ आप देख रहे हैं बैठे हुए, वो अष्टम भाव है, वहीं पर जहाँ पर एक नंबर लिखा है वो मेष राशि है। तो सूर्य भी वहां पर चले जाएंगे अष्टम भाव में, एट्थ हाउस में, और राहु और बुध के साथ अपना संबंध बनाएंगे। तो बुध के साथ तो ठीक है, हालांकि बुध भी जो हैं इनके साथ इक्कीस अप्रैल तक तो इनका बुध आदित्य राजयोग बनेगा, अच्छा संबंध हो जाएगा, लेकिन राहु उनके साथ शत्रुता का व्यवहार रखते हैं, सूर्य राहु के साथ, राहु सूर्य के साथ। और जब सूर्य राहु एक साथ मिलते हैं तो ये बहुत बड़ा दोष बन जाता है ज्योतिषीय आधार पर, जिसको हम पितृदोष के रूप में भी जानते हैं या ग्रहण दोष के रूप में भी जानते हैं। तो ये अच्छा नहीं माना जाता किसी भी लिहाज से, इसके अच्छे रिजल्ट्स, अच्छे परिणाम प्राप्त नहीं होते हैं। और इसीलिए जब सूर्य राहु का संबंध बनता है तो सूर्य ग्रहण भी पड़ता है, जो कि इसी महीने की बीस तारीख को पड़ेगा, अप्रैल की। ये भी आपको बताना चाहते हैं साथ में। तो प्रिय साथियों देखिए, अब आपको मैं ये कहना चाहता हूं कि बाईस तारीख को बृहस्पति भी अपना राशि का परिवर्तन करेंगे और वो भी अपना राशि परिवर्तन करते हुए मार्गी और अस्तावस्था में अपना राशि से निकल करके, अपने घर से निकल करके अष्टम भाव में ही जाएंगे, मेष राशि में जाएंगे, अपनी मित्र राशि मेष में एंटर करेंगे। तो बाईस तारीख से फिर यहाँ अष्टम भाव में चार ग्रहों का एक साथ योग बनेगा, सूर्य, बृहस्पति, राहु और बुध का। और राहु और बृहस्पति के यहाँ पर संबंध बनने से भी बहुत बड़ा दोष बन जाएगा, जिसको हम चांडाल दोष कहते हैं।
जो कि जातकों के लिए अच्छा नहीं होता किसी भी लिहाज से। उसके भी दुष्परिणाम ही मिलते हैं, अच्छे परिणामों की प्राप्ति नहीं होती। तो ये सब चार ग्रहों का योग बनेगा 22 अप्रैल से माह के अंत तक अष्टम भाव एट्थ हाउस में। अब बात करेंगे राहु की। राहु अपनी शत्रु राशि मेष में विराजमान है बहुत लंबे समय से और आगे भी वही कई महीनों तक रहेंगे ये यहाँ पर। ये इनकी शत्रु राशि है, मंगल की राशि है, मंगल उनके शत्रु हैं। बात करते हैं बुध की। बुध भी अपने मित्र राहु के साथ विराजमान है अष्टम भाव में, अपनी समराशि मेष में। यूं तो ये पूरे महीने यहीं पर रहेंगे, लेकिन 21 तारीख को ये उल्टी चाल चलना आरंभ कर देंगे तो इनकी स्थिति कमजोर होगी। और 23 अप्रैल को ये पश्चिम में अस्त भी हो जाएंगे। ये तो अस्त होंगे 23 अप्रैल को और 30 अप्रैल को बृहस्पति पूर्व में उदय होंगे। ये स्थिति रहेगी बुध और बृहस्पति की। और शुक्र जो है, जहां पर आप देख रहे हैं 2 नंबर लिखा हुआ है, वहां पर बैठे हुए हैं, नवम भाव है, नाइन्थ हाउस। तो शुक्र भी यहां पर 6 अप्रैल को गए हैं अपनी राशि वृषभ में, नवम भाव में। 1 तारीख से 6 तारीख तक तो ये अष्टम भाव में राहु और बुध के ही साथ रहे हैं, लेकिन 6 अप्रैल को ये अष्टम भाव से राहु और बुध का साथ छोड़ते हुए मेष राशि से निकल करके अपनी स्वयं की राशि वृषभ में इन्होंने प्रवेश किया है। माह के अंत तक ये यहीं रहेंगे। अंत में बात कर लेते हैं मंगल ग्रह को लेकर के, जहां पर 3 नंबर लिखा है, ये मिथुन राशि है, मंगल वहीं पर विराजमान है, दशम भाव है ये टेंथ हाउस। और मंगल यहाँ पर अपनी शत्रु राशि है उनकी, ये पूरे महीने 1 अप्रैल से 30 अप्रैल तक मार्गी और उदय अवस्था में बने रहेंगे। तो ये स्थिति है ग्रहों की, इसी के आधार पर आपको अच्छे और बुरे परिणामों की प्राप्ति हो पाएगी अपने जीवन में अप्रैल 2023 में। तो सबसे पहले बात करेंगे हम आपके कार्य क्षेत्र को लेकर के, आपके प्रोफेशन को लेकर के, कि आपके प्रोफेशन को लेकर के किस प्रकार के रिजल्ट्स का सामना आपको अप्रैल 2023 में कन्या लगन राशि के जातकों को करना होगा। प्रिय साथियों, आपसे कहना चाहते हैं कि इस अप्रैल 2023 में आपको काफ़ी संघर्ष करना पड़ेगा अपने कार्य क्षेत्र में, चाहे आप व्यापार कर रहे हैं या फिर रोजगार में हैं। बिना परिश्रम किए आपको अपने अनुकूल परिणामों की प्राप्ति नहीं हो पाएगी। और यहां पर दूसरी बात एक और भी है कि देखिए, ये तो हमने कह दिया कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी, संघर्षपूर्ण स्थिति रहेगी पूरे महीने, लेकिन और ये भी कह दिया कि संघर्ष करना पड़ेगा, परिश्रम करना पड़ेगा, लेकिन परिश्रम तो तभी करता है ना आदमी जब अंदर से उसकी इच्छा होती है। यहाँ पर कुछ ऐसी भी आपके केस में कुछ इस प्रकार की भी परिस्थितियाँ बन रही हैं कि आपका मेहनत और परिश्रम करने का दिल ही नहीं करेगा, अंदर से इच्छा नहीं होगी कि मैं परिश्रम करूं, मेहनत करूं, करना तो पड़ेगा ही। जीवन में कई बार संघर्ष करना पड़ता है हमको आगे बढ़ने के लिए, उन्नति हासिल करने के लिए, सफलता हासिल करने के लिए। और जीवन में बहुत बार ऐसा होता है कि जब हमको अपने सर्वाइवल के लिए मेहनत करनी होती है, वहाँ पर उन्नति और सफलता की बात नहीं होती कि भाई किसी तरह से हमारा सर्वाइवल हो। तो यहाँ पर जो आपकी फाइट है, स्ट्रगल है, वो सर्वाइवल के लिए है। और अगर आपने वो मेहनत, परिश्रम, स्ट्रगल नहीं किया तो फिर आपके लिए ही परेशानियाँ ज़्यादा पैदा हो जाएंगी स्वयं के लिए। ये आप जान लीजिए, समझ लीजिए। कार्य क्षेत्र को लेकर के बात हम बता रहे हैं। जहां तक धन की स्थिति का सवाल है कि धन का आगमन कैसा रहेगा, मिला जुला रहेगा, कभी धन का आगमन हो गया, कभी नहीं हुआ, तो इस प्रकार की स्थिति रहेगी। तो धन को लेकर के भी हम यही कहेंगे कि कोई बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति या कोई बहुत आपको धन का एकदम बहुत सारा आगमन हो, धना धनार्जन हो, धन का आगमन होता रहे, ऐसी स्थिति नहीं है। बस हाँ, बीच बीच में कभी हो जाएगा, कभी रुक जाएगा, तो सामान्य या सामान्य से नीचे धन की स्थिति का आगमन आगमन की स्थिति रहेगी। लेकिन ये अच्छी बात है कि पहले से आपकी जो धन की स्थिति है वो इतनी अच्छी रहेगी कि अगर ये इस महीने धन के आगमन में थोड़ी बहुत कमी होती भी है तो आप उसको इजीली मैनेज करने में सक्षम रहेंगे। कोई परेशानी आपको ज़्यादा उठानी पड़ जाए, धन का बहुत अभाव हो जाए, ऐसी स्थिति नहीं रहेगी। आगे बात करेंगे सुख सुविधाओं की। देखिए, अगर कोई आप प्रॉपर्टी से संबंधित कोई डील कर रहे हैं तो ज़रा थोड़ा सा होशियारी और समझदारी और सावधानी के साथ करें। हो सकता है वहाँ पर भी कोई समस्या आपके लिए पैदा हो जाए। बहुत सोच समझ करके, देखभाल करके, डॉक्यूमेंट्स जो भी साइन करें, पढ़ें करके करें, ऐसे ही गुड फेथ में ना कर दें। और जहाँ तक इसका सवाल है कि भाई सुख सुविधाएं, तो सुख सुविधाएं आपको रहेंगी, विशेष रूप से माह के उत्तरार्ध तक तो आप उसका आनंद लेंगे सुख सुविधाओं का, उसके बाद थोड़ी कमी बनेगी। अब बात कर लेते हैं प्रेम प्रसंगों की कि अगर आपका कहीं प्रेम संबंध है पहले से तो कैसे हालात रहेंगे, या इस महीने कुछ कन्या लगन राशि के जो आप जातक हैं कुछ नया कोई डेवलपमेंट आपके जीवन में होने की संभावना तो नहीं है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं है। इस बात से हम एकदम इनकार करेंगे कि कोई भी संभावना नहीं है कि आपका कोई इस प्रकार का संबंध डेवलप हो। और पहले से अगर आपके संबंध बने हुए हैं तो उसमें भी कोई बहुत प्रोग्रेस होगी या बहुत आप उसको एंजॉय करेंगे, इस प्रकार के भी हालात नहीं हैं इस महीने। हमें तो जो ग्रहों के आधार पर चीज़ें नज़र आ रही हैं, हम तो वही बात बोल रहे हैं। और बात ये है जो निकल कर के आ रही है कि आपके प्रेम संबंधों को लेकर के आपके पास इतना समय ही नहीं होगा इस महीने कि आप उधर उनको अपने मित्र को समय दे पाएँ या उनके साथ एंजॉय कर पाएँ। क्यों? आपके लिए अपनी दूसरी उलझनें ही बहुत रहने वाली हैं, और विशेष रूप से तो हमने कहा कार्य क्षेत्र में आप दूसरे ही चक्करों में इतना अपने आप में इन्वॉल्व रहेंगे, उलझे हुए रहेंगे कि दूसरी तरफ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, वहाँ पर आप समय इतना निकाल नहीं पाएंगे, दे नहीं पाएंगे। बात कर लेते हैं वैवाहिक संबंधों की। देखिए, वैवाहिक संबंधों का जहाँ तक प्रश्न है, वैवाहिक संबंध तो अच्छे रहेंगे, कोई मुझे कोई ज़्यादा दिक्कत ऐसी नहीं लगती, लेकिन हाँ बस थोड़ा सा स्वास्थ्य का लेकर के ज़रूर ध्यान रखिए अपने जीवन साथी का, वो भी 22 अप्रैल तक। 22 अप्रैल के बाद भी स्वास्थ्य का ध्यान तो रखना ही पड़ेगा। बाईस तारीख तक ज़्यादा, यूँ तो पूरे महीने ही जीवन साथी का स्वास्थ्य आपका ऊपर नीचे रहेगा गड़बड़, लेकिन 22 तक ज़्यादा आपको संभाल करके रखना है अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य से संबंधित जो भी चीज़ें हैं, प्रिकॉशंस वगैरह वो लेनी पड़ेंगी। पारिवारिक संबंध की बात करें, मिले जुले, कभी बहुत अच्छे कॉर्डियल रिलेशन हो जाएंगे, कभी कुछ ऐसे इश्यूज बन जाएंगे कि उस पर आपकी एकदम विचार जो है वो एकदम मैच नहीं करेंगे, जिसके कारण जब विचार मैच नहीं करेंगे तो वैचारिक मतभेद हो जाएंगे। तो ये इस तरीके का चलता रहेगा पूरे महीने, और कभी अच्छे कभी खराब, कभी अच्छे कभी खराब, मिले जुले संबंध जिनको हम कहना चाहिए, कुछ ऐसी स्थिति रहेगी कन्या लगन राशि के जातकों के पारिवारिक संबंधों की। अब बात कर लेते हैं शिक्षा को लेकर के कि शिक्षा, देखिए शिक्षा की जहाँ तक बात है, शिक्षा आपकी सामान्य लेवल पे चलती हुई दिखाई पड़ती है छात्रों की, कन्या लगन राशि के जातक जो हैं सामान्य कि भाई ठीक ठीक चल रही है, बस कभी थोड़ा नीचे कभी ठीक, तो कुल एवरेज रिजल्ट्स आपके मिलते लग, लगते हैं जो ग्रहों की स्थिति है उसको देखते हुए।
संतान की भी बात करें तो संतान को भी कोई बहुत बड़ा अचीवमेंट इस महीने हो, इसकी भी संभावना नहीं है। बस ये है कि आप अपनी जीविका चलाते रहेंगे अगर आप कहीं कार्य करते हैं, कोई नौकरी आदि करते हैं तो। माता पिता से यही कहना चाहेंगे, उनसे ज़्यादा कोई ज़्यादा विशेष उम्मीद ना रखें इस महीने। अगर वो सो सो भी चल रहे हैं, ठीक ठीक भी चल रहे हैं तो भी बहुत सही है ग्रहों के आधार पर। हम यही कहना चाहते हैं। स्वास्थ्य की बात कर लें, देखिए स्वास्थ्य वैसे तो ठीक रहेगा, लेकिन बीच बीच में अचानक कभी कोई ऐसी प्रॉब्लम डेवलप हो सकती है बॉडी में, शरीर में, कि जिसके कारण आप चिंतित हो सकते हैं। तो अपना मेडिकल चेकअप समय अनुसार जरूर कराते रहें। शरीर की देखभाल बहुत ज़रूरी है। यूं तो आपके शत्रु वर्ग हैं, जो विरोधी हैं, वो भी शांत रहेंगे पूरे माह, वो आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे, चाह करके भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। और यदि कहीं आपको कोई लोन आदि लेना था या चुकाना था, वो भी आप आसानी से हो जाएंगे आपके काम। लेकिन यही है कि भाई शरीर का ध्यान रखना है, स्वास्थ्य का ध्यान जरूर रखना है। अचानक कोई चीज़ डेवलप हो सकती है एकदम कि भाई अभी तक तो ठीक ठाक थे, अच्छे भले थे, पता नहीं क्या हुआ, कुछ इस तरीके की सिचुएशन आपके इस अप्रैल 2023 में सामने बन सकती है स्वास्थ्य को लेके। तो प्रिय साथियों, ये तो हमने आपको रिजल्ट्स बताए ग्रहों के आधार पर अलग-अलग क्षेत्रों में। अब हम आपको बताना चाहेंगे वो उपाय कि जिनके करने पर आपको काफ़ी हद तक सुकून और राहत मिल सकती है अगर आपने ये उपाय किए। तो सबसे पहला उपाय तो मंगल के आप जो मंगल के आ, कहने का मतलब ये है कि जप करें मंत्रों के, और मंगल के जो मंत्र हैं ओम अंग अंगारकाय नमः, एक तो यही मंत्र लघु मंत्र है, या आप कर सकते हैं ओम क्राम क्रीम क्रोम सह भौमाय नमः। कम से कम एक माला या तीन माला रोज करिए नियम से। सूर्यदेव को भी स्नान करने के तुरंत बाद जल देना ना भूलें अगर आप चाहते हैं कि आपका मान सम्मान बना रहे और आपको कहीं भी नीचा ना देखना पड़े, मान हानि ना हो आपकी किसी प्रकार। बहुत आवश्यक है ये आपके लिए कि सूर्यदेव को जल जरूर दीजिए तांबे के कलश से प्रातःकाल, और <clears throat> मंगल के मंत्रों का जप करें। मैंने बता दिए मंत्र आपको। और हनुमान जी की जितनी पूजा कर सकते हैं करें। और हनुमान जी की पूजा क्या करें? हनुमान चालीसा का पाठ करें, बजरंग बाण करें, हनुमान अष्टक करें, राम रक्षा स्तोत्र करें या हनुमान स्तोत्रम का पाठ करें।
और दूसरा, 21 तारीख के बाद जो भी बुध आएगा, 21 तारीख से लेके और 30 अप्रैल के बीच में जो भी बुध आएगा इस महीने में, उस बुधवार को आप क्या करें कि गणपति जी के श्री चरणों में जाकर के मोतीचूर के दो लड्डू, पान का जो खाने वाला पान चबाने वाला होता है उस पर रख करके वहाँ पे गणपति जी के श्री चरणों में रखें, दीपक जलाएं और वहाँ बैठ करके गणेश जी की स्तुति करें, गणेश चालीसा का पाठ करें और गणपति जी की आरती करें, या फिर गणपति जी के मंत्रों का जाप करें। ओम गंग गणपतये नमः, एक माला या तीन माला। ये 21 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच जो भी बुधवार आएगा उसमें आपको ये कार्य करना है जाकर के। और मंगल के तो आपको रोज ही करने हैं, हनुमान जी का, मंगल का, और एक माँ भगवती दुर्गा सप्तशती का पाठ। दुर्गा सप्तशती में भी दुर्गा कवच और अर्गला स्तोत्र का पाठ, ये तो आप विशेष रूप से करें। संस्कृत में कर सकते हैं, बहुत अच्छी बात है, नहीं कर सकते हैं तो हिंदी वर्जन मिल जाता है मार्केट में, वो ला करके आप कर सकते हैं। तो ये थे वो छोटे-छोटे उपाय, अगर आप करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी चिंताओं से आपको मुक्ति मिलेगी, परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। तो प्रिय साथियों, अगर आपको ये चर्चा हमारी पसंद आई है कन्या लगन राशि के जातकों के मासिक राशिफल अप्रैल 2023 को लेके, तो आप इसको लाइक करना ना भूलें, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें, अधिक से अधिक मात्रा में इस वीडियो को शेयर करें ताकि लोगों को इसका लाभ मिला, मिल सके। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में भी आपको हमारा वीडियो जो भी बनता है एस्ट्रोलॉजी पर, उसकी नोटिफिकेशन और वे सारे वीडियो समय रहते आपको मिल सके, तो फिर आप जो ये बेल आइकन देख रहे हैं इसको जरूर पुश कर दें। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।